मैं पियूश वेप्रकाश कोयल इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के सम्मिधान के प्रती सच्ची श्रदा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंद्री के रूप में अपने करतव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद्र अंतकरन से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्मिधान और विदी के अनुसार नियाए करूंगा मैं पियुश विद्प्रकाश कोयल इश्वर के शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा प्यूश गोयन इनको इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि अपने विभागों की जिमदारी संभालते हुए अरुन जेटली की गैर मौजूदवी में सबसे इंपॉर्टन्ट मंत्राले वित्त मंत्राले की जिमदारी भी नोंने संभाली अंतरिम बजट भी पेश किया कहा ये जा रहा था कि शायद अरुन जेटली के जगह पे इनको वो जिमदारी एक बार फिर से मिलें लेके रामित शाह भी चुकी शवत लेगा